प्रिय व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना ना भूलें। धन्यवाद।
डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, चार भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थानों में नए निदेशक नियुक्त। हाल ही में सरकार ने चार भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थानों IIT Delhi, IIT Madras, IIT Indore और आईआईटी Mandi के लिए नए निदेशकों की नियुक्ति की है। आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर रंगन बनर्जी को आईआईटी Delhi के अगले निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है, जबकि IIT madras के prof. V. kamakoti को इसी संस्थान के निदेशक के रूप में पदोन्नत किया गया है। साथ ही आईआईटी कानपुर के प्रोफेसर लक्ष्मीधर बेहेरा को आईआईटी Mandi के निदेशक तथा आईआईटी बॉम्बे के प्रोफेसर सुहास जोशी को आईआईटी Indore के निदेशक का पदभार सौंपा गया है। बता दें कि आईआईटी Delhi और IIT madras के निवर्तमान निदेशक अप्रैल 2021 के बाद से अपने कार्यकाल विस्तार पर सेवा दे रहे थे, जबकि आईआईटी Mandi और आईआईटी Indore का नेतृत्व कार्यवाहक निदेशक यानी एक्टिंग डायरेक्टर्स कर रहे थे। गौरतलब है कि वी कामकोटि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड के सदस्य भी हैं और इन्होंने भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित माइक्रो प्रोसेसर शक्ति को डिजाइन करने में भी मदद की थी। पिछले वर्ष राष्ट्रीय संस्थान रैंकिंग फ्रेमवर्क यानी NIRF 2021 की इंजीनियरिंग श्रेणी में आईआईटी madras को पहला और आईआईटी Delhi को दूसरा स्थान मिला था, जबकि इस रैंकिंग में आईआईटी Indore को 10वां और आईआईटी Mandi को 31वां स्थान प्राप्त हुआ था। डियर व्यूअर्स, इस टॉपिक को अंग्रेजी में देखने के लिए देखिए हमारा इंग्लिश यूट्यूब चैनल।